फ्रेंड्स आप लोगों के लगातार सवाल आ रहे थे कि 15 अप्रेल से एरलाइन चलेंगी या फिर नहीं तो फ्रेंड्स हम इसके उपर ये वीडियो बना रहे हैं जिसमें हम आपको ये बताएंगे कि 15 अप्रेल के बाद से कितनी एरलाइन के चलने की उमीद है फ्रेंड्स यहाँ पर आरे खबरों के अनुसार डोमेस्टिक रूट्स पर कुछ एरलाइन की सर्विस सुरू हो सकती है क्योंकि कोई भी एरलाइन 15 अप्रेल के बाद की अपनी कोई भी इंटरनेशनल टिकट की बिक्री नहीं कर रही है यहाँ तक कि आपुधाबी और बाहर की एरलाइन कंपनिया भी अपनी टिक्टोक की बिक्री को 30 अप्रेल तक बंद करके रखा है इस बात की तो पूरी स्योरिटी है कि इंटरनेशनल रूट्स की एरलाइन अभी अपनी सर्विस 30 अप्रेल तक नहीं देंगी लेकिन डॉमेस्टिक डेस्टिनेशन के लिए एरलाइन अपनी टिक्टोक की बिक्री कर रही है इसको देखते हुए ये कहना गलत नहीं होगा कि डॉमेस्टिक डेस्टिनेशन के लिए एरलाइन अपनी सर्विस शुरू कर देंगी इसके अलावा कल की मीटिंग में भी परधानमंत्री नरेंदर मोदी ने इस बात को किलियर किया है कि लॉकडाउन तो पूरे तरीके से नहीं हटेगा लेकिन हाँ इसमें कुछ तरे की छूटे जरूर दी जाएंगी और वो छूटे किस रूट्स के लिए दी जाएंगी उसके बारे में एकुरेट बताना जल्द बाजी होगी तो हमें सही निउस के आने का इंतिजार करना पड़ेगा उसके बाद ही हम आपको कंफर्म जानकारी दे पाएंगे फ्रेंट्स इस वीडियो में बस इतना ही उमीद करते हैं कि हमने आपके आल्मोस्ट सवालों का जबाब दे दिया होगा वीडियो देखने के बाद इस वीडियो को लाइक जरूर करें और इसकी आगे आने वाली जानकारी जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें